आज हम बनाने वाले हैं कच्चे आम का जैम, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और स्वाद बहुत ही बढ़िया लगता है। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम कच्चे आम यहाँ पे हमने ले लिया है, कम से कम चार पाँच आम हमने लिए हैं। और यहाँ पे देखिए हमने प्लेट में रख लिया तीन चार आम और एक आम को लेते हैं और आम छीलने वाला लेते हैं, उसी से इसको छील लेते हैं। चक्कू से भी आप छील सकते हैं, जिससे आपको आसानी हो आप छील सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक आम को पहले हमने छील लिया है। कच्चे आम का जैम जो है ना बहुत ही पसंद आता है बच्चों को। अगर एक बार आपने इस तरह से बना लिया ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और इसे आप कम से कम छः महीने तक स्टोर कर सकते हैं। भीगे हुए बर्तन में नहीं रखना है, बर्तन बिल्कुल सूखा होना चाहिए। और जब भी आप जैम निकालें तो चम्मच वगैरह जो भी हो सूखे रहने चाहिए। तो जैम आप छः महीने तक फ्रिज में रख करके स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आम को हमने छील लिया है। यहाँ पे हमने पाँच आम छील रखे हैं, बड़े बड़े साइज़ के हैं। और फिर एक लेते हैं प्लेट और आम को पहले हम ऊपर से इसका पल्प निकाल लेते हैं। पहले इसको हम काट लेते हैं और आम के छोटे छोटे हम टुकड़े करेंगे क्योंकि आम को हमें बॉयल करना है। तो यहाँ पे चक्कू से आम को काट रहे हैं, जो अंदर का बीज है बिल्कुल हार्ड हो गया है, कट नहीं रहा है। तो ऊपर जितना कट रहा है उतने पार्ट को हम काट लेंगे और यहाँ पे इसके छोटे छोटे टुकड़े करते जाएँगे सभी आम को। तो यहाँ पे देखिए आम को हमने काट लिया है और इसको एक बड़े से बर्तन में रख लेते हैं। तो यहाँ पे सभी आम इकट्ठा कर लिए हैं। पाँचों आम को काटने के बाद जो कुसली है उसको हमने बीज है उसको फेंक दिया है। यहाँ पे जो आम है इसको हम डालते हैं एक भगोने में बॉयल करने के लिए, जिसमें आप भी आपको बॉयल करना हो तो इसमें हम अब डाल देते हैं पानी। तो यहाँ पे डेढ़ गिलास हमने पानी डाल दिया है और इसको गैस पे हम चढ़ाते हैं और गैस को ऑन कर देते हैं, इसको ढक देते हैं। यहाँ पे देखिए पाँच मिनट बाद इसमें बॉयल आने लगा है। तो इसको एक बार हम चेक कर लेते हैं कि पका है कि नहीं। तो यहाँ पे हम लेते हैं पलटा और इसी से हम इसको निकालते हैं। तो अभी ये पका हुआ नहीं है, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं हुआ है। तो इसको हम फिर ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। दस मिनट में जो आम है ना बहुत अच्छी तरह से बॉयल हो गया है। तो यहाँ पे हम स्पाचला ले लिए हैं और आम को निकाल करके हाथ से थोड़ा मैश कर रहे हैं तो अच्छी तरह से मसल जा रहा है। तो यहाँ पे आम को अब नीचे एक थाली में हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और आम अभी जब गर्म है ना तभी हम स्पाचला से इसको मैश करते जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए स्पाचला से जैसे इसको हम दाब रहे हैं ना बिल्कुल अच्छी तरह से मैश हो जा रहा है। आप चाहे तो इसको ठंडा करके मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन यहाँ पे डायरेक्ट स्पाचला से भी हो जाता है। बहुत अच्छी तरह से जो आम है बॉयल हो गया था, यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरह से मैश हो गया है। तो आप इस स्टेज पे इसको बड़ी सी छन्नी से इसको छान सकते हैं ताकि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहे। हम तो इसको ऐसे ही बना रहे हैं। तो यहाँ पे गैस पे हमने कढ़ाई चढ़ा दी थी, उसी में जो आम को हमने मैश करके रखा था इसको हम डाल देते हैं। तो यहाँ पे थाली में से सभी आम के पल्प को हमने निकाल करके कढ़ाई में डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं कलर के लिए हल्दी। यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हमने हल्दी और एक कटोरी भर के हम इसमें चीनी डाल देते हैं। दो चीज़ों को डालने के बाद इसको अच्छी तरह से चीनी को मेल्ट करते हैं और लगातार जैम को चलाते रहते हैं, क्योंकि नीचे जो है पकड़ने लगेगा तो इसीलिए इसको लगातार चलाते रहेंगे और जो स्पाचला इसे मैश करते रहेंगे। तो घर पे ये जैम बनाइए, बहुत ही पसंद आता है बच्चों को। बच्चे इसको रोटी, चपाती या ब्रेड के साथ खाना बहुत ही पसंद करेंगे और घर का चीज़ है तो बहुत ही टेस्टी बनेगा ही, बिल्कुल भी केमिकल वगैरह का यूज नहीं होगा।
और इसे आप फ्रिज में रख करके स्टोर भी कर सकते हैं, जितने दिन भी आपको रखना हो। और स्वादिष्ट भी बनता है। तो यहाँ पे देखिए जो इसको आम की गुठलियाँ थी ना, उसको भी हमने स्पैचुला से दाब दाब कर तोड़ लिया है, अच्छी तरह से ये मेल्ट हो गया है। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो गए हैं इसको लगातार चलाते हुए। इसमें कहीं कहीं एक आध गुठलियाँ दिखाई भी दे रही हैं। इसको जब हम छन्नी से छान लेते हैं तो बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं दिखाई देती हैं। तो यहाँ पे देखिए, अब इसमें थोड़ा सा हम खट्टेपन को बैलेंस करने के लिए नमक डाल देते हैं। तो एक चौथाई चम्मच ही हमने इसमें नमक भी डाल दिया है। बाकी किसी भी चीज़ का हमें यूज़ नहीं करना, आप चाहे तो लाल मिर्च पाउडर वगैरह डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे केवल नमक और चीनी और डाल करके हमने बनाया है और थोड़ी सी हल्दी है। यहाँ पे इसको हमने अच्छी तरह से चलाते हुए मैश कर लिया है। तो इसको देखते हैं कि जैम जो है हमारा है तैयार है कि नहीं, अच्छी तरह से बन गया है। तो एक कटोरी में इसको डालते हैं। इसको जब हम नीचे घुमाएँगे ना तो बिल्कुल भी जैम जो है अपनी जगह से खिसक नहीं रहा है, अच्छी तरह से उसी जगह पे जमा हुआ है। तो यानी कि जैम बन करके रेडी हो गया। तो देखिए हम दिखा रहे हैं कटोरी में से बिल्कुल इधर उधर नहीं हो रहा है। तो गैस की फ्लेम को हम चलिए बंद कर देते हैं, क्योंकि जैम जो है अच्छी तरह से पक गया है और थोड़ी देर जब ठंडा होगा ना तो और भी ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पे अब इस स्टेज पे हम गैस को बंद करके इसको नीचे उतार लेते हैं। फिर लेते हैं इसको एक कटोरी और इसमें हम सर्व करते हैं। तो लीजिए मज़ेदार घर पर कच्चे आम का जैम बन करके रेडी हो गया है। बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप चाहे तो बच्चों के लंच बॉक्स के साथ भी दे सकते हैं। बहुत ही पसंद आने वाली रेसिपी है और बहुत ही इजी तरीके से बन भी जाती है। तो इस तरह से आप लोग एक बार ज़रूर कच्चे aam ki recipe को बनाएं और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो एक बार कच्चे आम का ये जैम बना करके घर पे ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे एक हम रोटी लेते हैं, उस पर इसको लगा करके दिखाते हैं। ब्रेड हो तो ब्रेड पे लगाए, तो यहाँ पे हम चपाती पे लगा कर दिखाते हैं। बस इसको चारों तरफ फैला लेना है, इसको रोल कर देना, बस इस तरीके।